दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल englishaniyat पर। और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं PB Shelley के द्वारा लिखी गई उनकी सबसे फेमस पोएम, या यूँ कहें सबसे फेमस इलिजी, जिसका नाम है Adonais. ये इन्होंने John Keats के लिए लिखा था, उनके मरने पर, उनके डेथ पर लिखा था। हम सभी जानते हैं एलिजी किसी की डेथ पर मॉर्न करने के लिए लिखा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। तो शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इस पोएम के बारे में, या फिर जान लेते हैं इस पोएम के कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। सबसे पहले Adonais, an elegy on the death of John Keats, author of Endymion, Hyperion etcetera. ये इस एलिजी का, इस पोएम का कंप्लीट टाइटल है, ठीक है। ये एक पेस्टोरल एलिजी है जो कि PB Shelley, जिनका पूरा नाम था पर्सी बाइशे शेली, उनके द्वारा लिखा गया था John Keats के लिए 1821 में। और इसको PB Shelley का बेस्ट और द सबसे मतलब सबसे ज़्यादा बेस्ट वर्क जो है वो कंसीडर किया जाता है इस Adonais को, ठीक है। ये जो पोएम है ये चार सौ पंचानवे लाइंस में लिखी हुई है, जो कि पचपन स्पेंसेरियन स्टैंजाज में है। स्पेंसेरियन स्टैंजा क्या होता है? एक स्टैंजा का फॉर्म होता है जिसमें नौ लाइंस होती हैं एक स्टैंजा में, जिनकी, अ, राइम स्कीम होती है A B A B B C B C C, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में और कुछ जानते हैं। अ, हाँ, तो ये जो पोएम है ये पचपन स्पेंसेरियन स्टैंजा में लिखा हुआ है और ये कंपोज किया गया था स्प्रिंग में 1821 के। जैसे ही PB Shelley को पता चलता है ग्यारह अप्रैल को कि John Keats की डेथ हो गई है, उसी समय PB Shelley इस अपने Adonais को, एलिजी को keats के लिए लिखते हैं। ग्यारह अप्रैल को पता चलता है, इसका क्या मतलब है? जबकि हम सभी को पता है, यानी कि हो सकता है बहुत कम लोगों को ना पता हो, बहुत सारे लोगों को पता भी है कि ट्वेंटी थर्ड फेब को ही एटीन ट्वेंटी वन में, अ, John Keats की डेथ हो गई थी रोम में। लेकिन इनको इलेवेंथ अप्रैल को कैसे पता चला? क्योंकि उस समय हम लोग के पास फ़ोन्स नहीं होते थे, ठीक है। तो उस समय इनको लेटर जब मिला कि John Keats की डेथ हो गई है, तो उन्हीं को याद करते हुए, उन्हीं को मॉर्न करते हुए लेमेंट में इन्होंने अपनी ये एलिजी लिखी थी। अगर लिखा भी हुआ है सेवन वीक्स अर्लियर, यानी कि ग्यारह अप्रैल से सात हफ्ते पहले डेथ हो गई थी John Keats की, सात हफ्ते बाद इनको पता चला। ये क्या है? ये एक पेस्टोरल एलिजी है जो कि इंग्लिश ट्रेडिशन में, जैसे कि जॉन मिल्टन के स्टाइल में लिखी हुई है। जॉन मिल्टन की एक पोएम है या एलिजी है लाइसीडियस, लाइसियडस, ठीक है। तो लाइसीडस जिस तरह से लिखी हुई है उसी स्टाइल में ये भी लिखी हुई है, क्योंकि जो PB Shelley थे उन्होंने बहुत सारी ट्रेजेडीज़ पढ़ रखी थी।
तो ये तो हो गई ट्रेजेडी की इस पोएम की या फिर इस ट्रेजेडी की बात की इस बारे में क्या है। अब इस पोएम को पढ़ने से पहले हमको ये पता होना चाहिए कि एलिजी क्या होता है और पेस्टोरल एलिजी क्या होता है, ठीक है। तो जान लेते हैं एलिजी क्या होता है। An elegy is a poem of serious reflection and in englishliterature usually a lament for the death of dear ones. तो एक जो एलिजी होता है, सबसे पहले तो ये एक पोएम होता है जो कि सीरियस रिफ्लेक्शंस देता है, बहुत ही सीरियसनेस वाला पोएम होता है, इसमें कोई कॉमेडी, कोई भी मजाक, हंसी मजाक नहीं रहता है, ठीक है। ये englishliterature में इस तरह से लिखा जाता है जिस तरह से किसी भी डियर वन के, डियर वन यानी किसी भी अपने प्यारे इंसान के डेथ पर शोक जताने के लिए। तो कुल मिलाकर के एलिजी क्या होता है, एक शोक गीत होती है जो किसी के डेथ पर लिखी जाए। अच्छा, पेस्टोरल एलिजी क्या होता है, उसे कुछ एलिमेंट्स हैं कि किन किन एलिजीज में ये एलिमेंट्स होंगे तो हम उसको पेस्टोरल एलिजी कहेंगे, ठीक है। तो पेस्टोरल एलिजी में क्या होता है, सबसे पहले जिसका डेथ हुआ होता है उसको एक शेफर्ड की तरह रिप्रेजेंट किया जाता है। शेफर्ड जो चरवाहा होता है, भेड़ बकरियां चराता है, उसको शेफर्ड कहते हैं। पेस्टोरल एलिजी में माइथोलॉजिकल कैरेक्टर्स होते हैं, ठीक है। इस एलिजी में भी है माइथोलॉजिकल कैरेक्टर्स, उसी तरह पेस्टोरल एलिजी में भी माइथोलॉजिकल कैरेक्टर्स होते हैं। और पेस्टोरल एलिजी की शुरुआत होती है किसी भी म्यूज़ को इन्वोक करके। म्यूज़ यानी कि जो, अ, कविताओं के देवता होते हैं, देवियाँ होती हैं, उनको इन्वोक किया जाता है, जागृत किया जाता है और फिर कविता लिखी जाती है उनको याद करने के बाद। तो ये पेस्टोरल एलिजी के एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। चलिए, आशा करता हूँ कि आपको एलिजी क्या होती है, पेस्टोरल एलिजी क्या होती है और Adonais के बारे में इंपॉर्टेंट बातें पता हो गई होंगी। अब शुरू करते हैं इसकी समरी। तो दोस्तों, समरी की शुरुआत कुछ इस तरह है, इस तरह से है। The poet weeps for John Keats who is dead and who will be long mourned. जो पोएट है PB Shelley, वो John Keats के डेथ पर रोते हैं और कहते हैं कि ये बहुत दिनों तक याद किए जाएंगे। He calls on Urania to mourn for Keats who died in Rome. ये यूरेनिया को बुलाते हैं। यूरेनिया एक बिब्लिकल गॉड है, एक देवी हैं, उनको बुलाते हैं और उनसे कहते हैं कि, अ, आप भी दुख जताइए keats के लिए जिनका डेथ रोम में हो चुका है। The poet summons the subject matter of Keats poetry to weep for him. तो जो keats की poetry थी, ठीक है, John Keats की जो poetry थी उसमें सब्जेक्ट मैटर्स होते थे, थीम्स होती थी, उन सभी थीम्स को भी यहाँ पर याद कर रहे हैं PB Shelley, उनको ही बुलाते हैं, कहते हैं कि आप भी इनके मृत्यु पर दुख व्यक्त करिए, शोक जताइए। It comes and mourn at his bidding. Bidding मतलब होता है बोलचाल, ठीक है, उनके तरीके जो होते हैं इस, अ, पोएम को लिखने के जो तरीके थे वो सारे आते हैं और उनके डेथ पर मॉर्न करते हैं, शोक व्यक्त करते हैं। तो अब हम सभी को पता है कि जो रोमांटिक पोएट्स थे वो नेचर से बहुत लगाव रखते थे, नेचर के बारे में बहुत लिखते थे, ठीक है। तो यहाँ पर इनके मृत्यु पर भी नेचर आता है। तो आगे लिखा हुआ है nature celebrated by Keats in his poetry mourns him. जो नेचर है जिसको PB Shelley ने अपने पोइट्रीज़ में सेलिब्रेट किया है, बताया है, वो उनके लिए रोता है। माफ़ कीजिएगा, स्लाइड बहुत आगे चली गई, ठीक है। तो नेचर उनके द्वारा जो सेलिब्रेट किया गया है वो रोता है John Keats के लिए। और स्प्रिंग, जो स्प्रिंग है, बसंत है, which brings nature to new life. Spring क्या करती है, एक जो नेचर होता है नेचर में नई जीवन देती है, ठीक है, नया उसको जागृत कर देती है। कैन नॉट रिस्टोर हिम, लेकिन वो जो John Keats हैं उनको जागृत नहीं कर सकती है। Urania rises, goes to Keats death chamber and laments that she can not join him in death. जो यूरेनिया है, जो देवी हैं, बिब्लिकल गॉड हैं, वो भी जागृत होती हैं, वो भी आती हैं और वो भी कहती हैं कि वो आ, उनके साथ मर नहीं सकती, यानी कि John Keats के साथ वो भी मर नहीं सकती, लेकिन वो भी लेमेंट करती हैं, दुख व्यक्त करती हैं John Keats के कब्र के पास जा कर के, डेथ चैम्बर यानी कि कब्र के पास जा कर के। Fellow poets mourn the death of Keats. Fellow poet जो उनके साथ में उनके फेलो पोइट्स थे उनकी एज के, जो कि बायरन थे, थॉमस मूर थे, शैले थे और ले हंट थे, ये सभी उनके उन्हीं के समय के पोएट थे। तो ये सभी उनके मृत्यु पर शोक व्यक्त करते हैं। The anonymous quarterly review critic is blamed for Keats death and chastised. अब एनोनिमस क्वार्टरली रिव्यू, अब एक रिव्यू जो John Keats थे उनकी एक पोएम आई थी, ठीक है, उस पोएम को कुछ रिव्यू करने वाले क्रिटिक्स ने इतना बुरा कह दिया था कि जिसकी वजह से कीट्स को बहुत ज़्यादा बुरा लगा था, बहुत धक्का लगा था। तो वहाँ से उनकी तबीयत ख़राब होना शुरू हो गई थी। इसी बात को यहाँ पर John Keats लिखते हुए कहते हैं कि वो जो क्रिटिक्स थे जिन्होंने इनके क्वार्टरली रिव्यू में अपने रिव्यू छापे थे, रिव्यू प्रेजेंट किए थे, बहुत ही गंदे रिव्यूज़ दिए थे, वही हैं इनके डेथ के कारण। आशा करता हूँ यहाँ तक आपको क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बताते हैं। The poet urges the mourners not to weep any longer. जो पोएट हैं अब वो कह रहे हैं कि अब आप लोग ज़्यादा मत रोइए। पहले तो वो कहते हैं आओ तुम लोग दुख व्यक्त करो, यहाँ पर रो बैठ कर कीट्स मर गए हैं, लेकिन आगे कहते हैं अब ज़्यादा मत रो। क्यों? क्योंकि Keats has become a portion of the eternal and is free from attacks of reviewers. क्योंकि जो कीट्स हैं अब वो इटर्नल का, शाश्वत का एक पार्ट बन चुके हैं और अब वो अटैक्स ऑफ रिव्यूज़ यानी कि जो रिव्यूअर हैं, जो क्रिटिक्स हैं, उनकी अटैक्स से अब नहीं, अब नहीं वो आगे आएंगे, अब वो बच चुके हैं। क्यों? क्योंकि अब वो मर चुके हैं, अब वो ना कोई लिखेंगे कुछ, ना ही क्रिटिक्स लोग उनकी क्रिटिसाइज़ करेंगे, तो इसलिए वो रिव्यूअर्स के अटैक से बचे हुए हैं। ही is not dead, वो मरे नहीं हैं। It is the living who are dead, ये एक जीवन है जो ख़त्म हुआ है, यानी कि वो इटर्नल में अब चले गए हैं, अब वो अमर हो गए हैं, अब वो नहीं मरेंगे। ये तो उनका बस जीवन खत्म हुआ है, उनकी आत्मा अमर है।
He has gone where envy and calumny and hate and pain can not reach him. Envy यानी कि शत्रुता, कॉलमनी यानी कि चुगली, हेट एंड पेन यानी कि घृणा और दर्द, अब ये सभी उनके पास तक नहीं पहुँच सकती, ये ऐसी जगह पर जा चुके हैं। He is made one with nature, और अब वो नेचर के साथ में एक हो गए हैं, यानी कि अब वो भी नेचर में मिल चुके हैं। His being has been withdrawn into one spirit which is responsible for all the beauty. In eternity other poets, among them Thomas Chatter, uh, Thomas Chatterton, Sir Philip Sidney and the Roman poet Lucan comes to greet him. Let anyone who still mourns Keats send his spirit light beyond space and be filled with hope, or let him go to Rome, where Keats is buried. अब यहाँ पर कह रहे हैं कि जैसे कीट की डेथ हुई है तो जो भव-, जो फ्यू-, जो, अ, पास्ट में जा चुके हैं स्वर्ग में, जो ऊपर जा चुके हैं, जैसे कि, अ, Thomas Chatter, uh, Thomas Chatterton, Sir Philip Sidney और जो रोमन पोएट लूकन है, ये सभी लोग अब उनका, अ, हीवन में स्वागत करेंगे। और अगर अभी भी किसी को कीट्स के ऊपर रोना आ रहा है, कीट्स को याद करके रोना आ रहा है, तो उनके पास वो स्पिरिट की, यानी कि कीट के स्पिरिट की लाइट भेज दो, या फिर उनसे कह दो कि वो रोम चले जाएँ और वहाँ पर जाकर के रोएँ जहाँ पर कीट्स दफन हुए हैं। ठीक है, आगे लिखा हुआ है let him seek shelter in the shadow of the tomb. What Adonais is, why fear we become. He is with the unchanging spirit, intellectual beauty और love in heaven. By comparison with the clear light of eternity, life is strain. आगे लिखते हैं कि जिनको वहाँ पे जाकर के रोना है वो वहाँ पर जाएँ और जो टूम्ब है जिसमें कीट दफन हुए हैं वहीं वो आश्रय ले लें, वहीं पर रुक जाएँ। ठीक है, क्योंकि मरना तो सबको एक दिन है ही है, तो हम क्यों उस चीज़ से डरें, क्यों उस चीज़ को याद करें, क्यों उस चीज़ पर दुख व्यक्त करें। वो अब क्या हो गए हैं, ये एक अनचेंजिंग स्पिरिट हो गए हैं। ठीक है, जो कभी बदलने वाले नहीं हैं, वो अब एक अनचेंजिंग स्पिरिट हो गए हैं जो कि इंटेलेक्चुअल है, यानी कि बहुत ही बुद्धिमान है, ब्यूटी है जिसमें, जिसमें बहुत ही खूबसूरती है, और लव इन हीवन, और या तो उनका जो प्रेम है अब वो आकाश पर पहुँच चुका है, आकाश के समान हो चुका है। By comparison with the clarity light of eternity life is strain. और अगर हम इस शाश्वत, अ, जीवन की बात करें, इटर्नल जीवन की बात करें, तो उसकी तरफ से अगर देखें, उससे अगर तुलना करें, तो ये जो हमारा ये जीवन है ये एक दुखी जीवन है। शाश्वत जीवन बहुत ही अच्छा है जहाँ पर John Keats अब जा चुके हैं। ठीक है, तो आगे पोएट बताते हैं, the poet tells himself he should now depart from life which has nothing left to offer. कि अब क्या था, अब उनको उस लाइफ से डिपार्ट कर जाना चाहिए था, क्योंकि Which has nothing left to offer, जिसके पास यानी कि अब लाइफ के पास उनको ऑफर करने को, देने को कुछ नहीं बचा था। ठीक है, यानी कि John Keats को देने के लिए लाइफ के पास अब कुछ नहीं बचा था, तो इसलिए उनको लाइफ से यानी कि इस जीवन से डिपार्ट कर ही जाना चाहिए था, चले ही जाना चाहिए था। The one which is light, beauty, benediction and love now shines on him. जो कि कौन है, अब यहाँ पर John Keats के बारे में बताते हैं, जो कि अब एक प्रकाश है, एक खूबसूरती है, एक बेनेडिक्शन है, बेनेडिक्शन यानी कि आशीर्वाद है, एंड लव और एक प्रेम है जो कि अब शाइन कर रहे हैं, चमक रहे हैं। He feels carried darkly, fearfully afar to where the soul of Keats glow like a star in the dwelling where those who will live forever are. यानी कि अब वो एक तारे के समान हो चुके हैं जो कि आसमान में चमक रहे हैं और वो हमेशा के लिए अब चमकते रहेंगे और वो हमेशा के लिए अब इटर्नल में जीवित रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे ख़त्म होती है हमारी ये आज की समरी। आशा करता हूँ कि आज को आज की ये समरी आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपको कोई सजेशन देना है तो आप कमेंट बॉक्स में सजेशन दे सकते हैं। मिलता है अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।